दोस्तों, गर्मियों में Banana Shake पीने में बहुत अच्छा लगता है, जिसके लिए हमें चाहिए होते हैं केले और साथ में चाहिए होता है दूध और चाहिए होती है मिक्सी, जिसके अंदर हम इसको घुमा के Banana Shake बनाते हैं। बट अगर आपके घर पे मिक्सी नहीं है या बिजली नहीं आ रही है तो फिर क्या होगा? तो मेरे पास है ये vegetable chopper, जिसमें वेजिटेबल को चॉप किया जाता है। तो आज इसके अंदर मैं बना के देखने वाला हूँ Banana Shake, कि Banana Shake बनता है नहीं बनता, परफेक्ट बनेगा, अच्छा बनेगा या नहीं बनेगा। तो यही एक्सपेरिमेंट है। तो वीडियो का एंड तक जरूर देखना, देखने एंड में आपको पता चलेगा कि इसके अंदर Banana Shake बन भी पाएगा या नहीं बन पाएगा। कई बार होता है घर में मिक्सी होती है बट लाइट नहीं होती, और कई बार मिक्सी होती ही नहीं है। और हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार की मिक्सी क्यों लेनी है, अगर घर में सौ, डेढ़ सौ रुपये के इस चॉपर से ही Banana Shake बन सकता है। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट और अब बनाते हैं Banana Shake. इसमें थोड़ा सा मैं मिला लेता हूँ चीनी, एक चम्मच चीनी मिलाइए, कुछ बादाम, आप काजू किशमिश जो मिलाना चाहे वो भी मिला सकते हैं। इसको कर लेते हैं हम बंद, और इस तरीके से बंद करने के बाद अब कुछ नहीं करना और इसको घुमाना है जैसे चॉप करते हैं। चलिए करते हैं इसको चॉप और बनाते हैं Banana Shake. तो ये देख सकते हैं दोस्तों, Banana Shake बनना रेडी हो गया है हमारा, और लग तो रहा है कि Banana Shake बन गया है। चलिए इसको गिलास के अंदर निकालते हैं और निकाल कर देखते हैं कि सच में Banana Shake इस सौ रुपये वाले vegetable chopper के अंदर बन भी गया है या नहीं बना है, जिसमें बिल्कुल भी बिजली का इस्तेमाल नहीं हुआ है और बड़ी आसानी से बहुत कम टाइम के साथ बना है। तो ये देखिएगा Banana Shake बन गया है। इसके अंदर छोटे-छोटे बादाम के पीस भी दिख रहे हैं, हल्का हल्का सा केले भी दिख रहा है छोटा-छोटा पीस में, और काफ़ी अच्छा Banana Shake बन गया है। तो ये वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों और सबके साथ शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि जिनके घर में चॉपर है तो वो मिक्सी का ना इस्तेमाल करके इसी के थ्रू Banana Shake बनाए, जिसमें लाइट की भी जरूरत नहीं और जिनके पास मिक्सी नहीं है वो तो बना ही सकते हैं।